नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना छोटा मोटा व्यापार कर रहे हैं, आगे के विषय में जानना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रयासरत भी हैं, बड़े अधिकारी बनने का एक ख्वाब भी है इनको। तो ये जानना चाहते हैं मेरे हथेली पर क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं, क्या इनको सफलता मिलेगी, क्या ये अधिकारी बन पाएंगे, अभी क्या करना उचित रहेगा, आगे का समय कैसा चलेगा, प्रॉपर्टी रिगार्डिंग कैसी स्थितियां दिख रही हैं, शादी के बाद की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हथेली कैसी है, धन कमा पाएंगे कि नहीं, प्रॉपर्टी बना पाएंगे कि नहीं, और आगे अपने ज़िंदगी को अच्छे तरीके से बिता पाएंगे कि नहीं। इन सारे एक्सपेक्ट्स पे इनको जानना है। तो निश्चिंत रहें, आपने जो पूछा उसका तो आपको बखूबी उत्तर मिलेगा, आपने जो नहीं भी पूछा है उसका भी आपको उत्तर मिलेगा पूरे क्रिस्टल क्लियरिटी के साथ। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, देखे, सीखे, समझे। अगर अच्छा लगे तो जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें। आपका एक लाइक मुझे बहुत सुकून पहुंचाता है। तो सबसे पहले चीज़, ये हथेली को देख के मेरे जहन में एक बातें आई, अद्भुत भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद। भले ही आपका प्रारंभिक समय स्ट्रगल में बीत रहा है, भले ही आपको परेशानी आई, भले ही आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे ज़िंदगी पर कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी भाग्य रेखा अलग ही लेवल की ताकतवर, मणिबंध से चलती हुई भाग्य रेखा आपकी सैटर्न पर्वत पर। भले ही ऐसे लोगों की ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल रहता प्रारंभिक समय में, लेकिन ये गारंटी है कि आगे आपको सफलता मिलनी तय है। अब आप चर्चा कर सकते हैं, गुरुजी ऐसा क्या इनके भाग्य रेखा पर है, मेरे हथेली पर भी ऐसी भाग्य रेखा है लेकिन मुझे तो फायदा नहीं मिला। मैंने एक रिक्शा वाले के हथेली पर ऐसी भाग्य रेखा देखी थी तो मुझे तो नहीं दिखा कि उसको बहुत फायदा मिला। आप कैसे बोल रहे हैं कि ये बहुत अमीर बनेंगे, ऐसे भाग्य रेखा वाले बहुत अमीर बनते हैं। तो आपकी भावनाओं को, आपकी मानसिकता को, आपके अंदर उठने वाले सारे प्रश्न को मैं खुद ही बोल रहा हूं और मैं खुद ही इसका उत्तर करूंगा। बस ज़रूरत है कि मेरी बातों को समझने का। आपके द्वारा पूछा गया एक भी प्रश्न गलत नहीं है। ज़रूर आपने देखा होगा कि रिक्शा वाले हथेली पर भी लंबी भाग्य रेखा होती है, ज़रूर आपके हथेली पर भी भाग्य रेखा बनी होगी और लेकिन आपको उसका फल नहीं मिल रहा होगा। ज़रूर आपके मन में यह सवाल आया होगा कि तब काई की भाग्य रेखा होती है जब फल ही नहीं मिलता। तो इस हथेली पर सिर्फ भाग्य रेखा ही नहीं है, किसी भी चीज़ को देखने से पहले उसके ताकत को देखना बहुत ज़रूरी है कि वो कितना ताकतवर है, वो आपके ज़िंदगी पर फल दे पाएगा कि नहीं, उसके रिगार्डिंग आपके ज़िंदगी पे इफेक्ट आएंगे कि नहीं। तो इस सारे महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से करूंगा कि कैसी भाग्य रेखा आपको बनाती है करोड़ों का मालिक, कैसी भाग्य रेखा आपको बनाती है लाखों का मालिक, कैसी भाग्य रेखा आपको देती है नेग्लिजिबल फल, ना के बराबर फल, हज़ार दो हज़ार का मालिक। तो इस सारे एक्सपेक्ट्स पर इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करूंगा। आगे फर्दर आपके एक परसेंट भी डाउट्स नहीं रहने कि आपकी भाग्य रेखा ऐसी है तो आपको ऐसा फल क्यों नहीं मिला, आपकी भाग्य रेखा वैसी थी तो मुझे वैसा फल क्यों नहीं मिला, आपकी भाग्य रेखा कैसी है आपको कैसा फल मिलेगा, कोई डाउट्स नहीं रहने। तो देखिए, मैं हथेली पर प्राइमरी चीज़ों की चर्चा जरूर करता हूँ। तो प्राइमरी चीज़ें मेरे हिसाब से बेसिक चीज़ें आपकी प्लैनेट्स होते हैं। तो किसी भी भाग्य रेखा के बल को डिनोट करने से पहले आप उसके प्लैनेट्स की उभारता को ज़रूर देखें। अब आपका बेस स्ट्रांग होगा तभी तो पांच मंजिला बना पाओगे, नहीं तो पांच मंजिला का दो मंजिला भी नहीं बना पाओगे आप। तो बेस का स्ट्रांग होना काफ़ी ज़रूरी है। तो इस हथेली पर ना बेस अच्छी है तो आप देखते जाना, अगर आपकी हथेली पर बेस अच्छी होगी तो आपको भाग्य रेखा का उच्चतम फल मिल पाएगा। अब इसको भी अगर आप लॉजिकल समझना चाहते हैं तो समझ लीजिए। मान लिया जाए कि आपकी चंद्रमा खराब है, मान लिया जाए आपकी चंद्रमा खराब है या मंगल खराब है। आप सभी जानते हैं चंद्र की महादशा दस वर्ष की होती है, मंगल की महादशा सात वर्ष की होती है। तो अगर ये दोनों ही आपका बहुत ही अस्त है, खराब है, नीच का है, योग कारक नहीं है, मारक है आपकी कुंडली हॉरोस्कोप में, तो ये सत्रह साल आपकी ज़िंदगी पर नर्क के समान बीतते हैं, बहुत खराब बीतने हैं। हाँ, उसमें से कुछ प्रत्यंतर दशा अच्छी हो जाए तो वो अच्छी हो जाती है, अंतर्दशा अच्छी हो जाए तो अच्छी हो जाती है, लेकिन फिर भी इफेक्ट पड़ता है, महादशा का बहुत ही इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये जो सत्रह साल आपके खराब बीतेंगे तो क्या आपके भाग्य रेखा को प्रॉब्लम नहीं करेंगी? तो गुरुजी आप तो बोल, आपने तो बहुत आराम से बोल दिया, लेकिन मैं तो अपने हथेली पर ऐसा कुछ नहीं देख पा रहा हूँ। तो देखिए आपको दिखेगा कैसे, आप देखने का प्रयास तो करिए। आपकी भाग्य रेखा उस सत्रह वर्ष में मोटी होगी या उस सत्रह वर्ष में कटी फटी होगी या उस सत्रह वर्ष में नहीं दिख रही होगी, उसके बाद से भाग्य रेखा आपकी सक्रिय हुई होगी। अब इस चीज़ को आप समझ पा रहे हैं। तो प्लैनेट्स के स्ट्रेंथ को देखना अति आवश्यक है किसी भी भाग्य रेखा के फल के एक्स्ट्रा लिमिट तक पहुंचने के लिए या मैक्सिमम लिमिट तक पहुंचने के लिए आपको प्लैनेट्स का फल देखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ये एक बेस कंसेप्ट की बात है, किसी वीडियो में करूंगा वृहद पैमाने पर, मज़ा आ जाएगा, लिख के ले लो। तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट नई नई लॉजिकल तथ्यों पर वीडियोस मिलते रहे, जिसको आप खुद भी समझ पाओ और लोगों को समझा भी पाओ बहुत ही आराम से। कोई आपको गलत नहीं ठहरा पाएगा, हमारी गारंटी है, हमारा चैलेंज है। कोई आपको गलत नहीं ठहरा पाएगा क्योंकि मैं कोई ऐसी बातें करता ही नहीं हूं जिसका लूप फॉल हो। तो अब दूसरी चीज़ है, आपकी सैटर्न भी अच्छी है, आपकी सन मरकरी भी अच्छी है, आपकी, आपकी होनी चाहिए, आपकी मंगल भी अच्छी है, आपकी चंद्रमा भी अच्छी है। तो सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ होना अति आवश्यक है, तभी आपको किसी भी प्रकार के भाग्य रेखा का फल मिल पाएगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल है। अब ये तो हो गया एक बेसिक चीज़, ये तो कंपल्सन है, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। अब थोड़ा ऊपर चलते हैं। जब आप थोड़ा ऊपर चलेंगे तो भाग्य रेखा कैसी होनी चाहिए? भाग्य रेखा पतली होनी चाहिए। भाग्य रेखा कैसी होनी चाहिए? बिना किसी राहु या इनके कट के होने चाहिए। भाग्य रेखा कैसी होनी चाहिए? सुई की तरह एकदम चीरती हुई दिखते हुए नजर आनी चाहिए।
तो इस हथेली पर केतु पर्वत पे एक फिशनुमा आकृति और उसी के साथ बनते हुए झन्नाटेदार झन्नाटेदार ताकतवर महापराक्रमी भाग्य रेखा इनके हथेली पर मौजूद। अद्भुत अद्भुत अविश्वसनीय भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद तो व्यक्ति को दिक्कतें नहीं आती। अब इसके फल का अगर मैं गणना करूं तो आपकी जीवन रेखा पर भी आपके 25वें वर्ष के बाद से कोई राहु लाइन का कट नहीं था, 25-26 तक तो ये था, ये कंप्लीटली था 25-26 तक आपकी, और ये तकरीबन आपकी 22 से ही था। इवन बचपन से भी काफ़ी दबाव मैंने देखा है, तो बचपन की ज़िंदगी खरा अच्छी नहीं रही होगी। उसके बाद की आपकी जीवन रेखा बहुत मस्त और संतुलित माइंड रेखा, हार्ट लाइन में थोड़ी दिक्कत तो बचपन से इमोशनल धक्का लगा होगा, बाकी हार्ट लाइन ठीक है आपकी। और बुद्ध रेखा से भी बन रही है तो बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन अभी फिलहाल बेनिफिट नहीं दिख रहा होगा क्योंकि राहु लाइन सी भी है और साथ साथ आपकी बुद्ध रेखा में भी अच्छा स्ट्रेंथ नहीं है। तो आप तुरंत अमीर बन जाओ ये कोई ज़रूरी थोड़ी है। मेरे साथ आपने हाथ दिखवा लिया आप कल अमीर बन जाओगे, ऐसा थोड़ी होता है। आपकी जब समय आनी है तभी आनी है, वो तो मैं आपको बस बता रहा हूँ कि आपके समय कब आनी है और आपको करना क्या है। तो इनकी हथेली पर पॉजिटिव योग की श्रेणी अच्छी है और जो रिक्शे वाले के हथेली पर आपने भाग्य रेखा देखी होगी ना, मोटी होगी, बहुत काली होगी और कम दिखने वाली होगी, धूमिल होगी, वो ऐसे भी यूजलेस है, उस उनको मेहनत करना ही करना है, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। उस भाग्य रेखा के बहुत कम 1 से 2% फल आ पाते हैं। तो इनकी हथेली पर अच्छी अवस्था और भी है, दिखाऊंगा। तो इनके प्रश्न की तरफ चलता हूं। ये गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए अभी थोड़ा एक क्लोजअप पिक में चलता हूं, इनके चीज़ों का स्पष्ट करूंगा। ये गवर्नमेंट जॉब के प्रिपरेशन कर रहे हैं और इनकी हथेली पढ़ना, देखो ये जो राहुल लाइन में दिखा है ना, ये तकरीबन आपके 27 ईयर्स तक की तो मुझे बता रही है। 28 ईयर्स से 27 ईयर्स यहाँ देखो आप कंप्लीटली देखो, ये यहाँ ये तकरीबन 25 की एक कट थी, ये 25 नहीं 24 की होगी। 25 में भी हल्की सी बीच में एक हल्की सी मुझे दिख रही थी, लेकिन इतनी भी बहुत नहीं थी। आपका काम चलने के लिए आपके पास पैसा आ जाता होगा। 28 ईयर्स से ना 27, 28, 28 ही मान लो, 28 ईयर्स से प्रोग्रेस लाइन बड़ी अच्छी है आपके हथेली पर, बहुत स्पष्ट होकर दिख रही है। और 28 ईयर्स से भाग्य रेखा भी थोड़ी सी यहाँ पर से हल्की मोटी भी थी, लेकिन यहाँ के बाद से आपकी बहुत पतली हुई है और सूर्य रेखा एक बड़ी स्पष्ट सी आपकी हथेली पर बन रही है। और यहाँ से भी एक सी रेखा आपके आगे चल रही है, इधर के इधर को मान लो। तो इस सारे कंडीशंस में ना जो आपकी हथेली मुझे बता रही है, आपकी नौ, नौकरी तय है, एकदम तय है। अब बोलोगे गुरुजी अभी क्यों नहीं हो रही इतनी अच्छी भाग्य रेखा है, तो देखो बृहस्पति आपकी बहुत परेशान है, तो प्रारंभिक समस्याएं, पारिवारिक समस्याएं इस चीज़ का तरफ परिचय कराती है, इसका इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा। और दूसरा आपकी जो जीवन रेखा है ना ये बहुत अच्छी है और इसके बाद से प्रोग्रेस लाइन से बने हुए हैं, तो व्यक्ति तरक्की करते हैं, नो डाउट करते हैं। पैसे तो कमाओगे, लिख के ले लो आप, पैसे तो कमाना ही है, बस फ्रस्ट्रेट मत होना। पैसे एकदम कमाना इसमें कोई डाउट नहीं है, और प्रयास करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। फिलहाल उतने बड़े सपने मत देखो अभी।
इतनी भाग्य रेखा आपकी अच्छी है, क्योंकि भाग्य रेखा पर कोई दिक्कत नहीं है, इतनी भाग्य रेखा आपकी ज़रूर सी अच्छी है कि अगर अभी आप छोटे नौकरी का तैयारी करोगे तो हो जाएगा, क्योंकि ये राहु लाइन बहुत प्रभावी नहीं था। तो अभी बड़े सपने देखने की आवश्यकता नहीं है, कंसंट्रेट करिए। सूर्य पर एक दो को दिक्कत है, इससे थोड़ा कंसंट्रेट करने में प्रॉब्लम्स आती हैं, बट कंसंट्रेट करने का प्रयास करिए, एकाग्रचित करने का अपने आप को प्रयास करिए, कर लोगे बहुत ही आराम से। आपकी छोटी नौकरी होने के फिलहाल बहुत ही अच्छे चांसेस इस केस में व्यक्ति को सफलता मिलती है। बड़े पैमाने पर नहीं मिलेगी क्योंकि राहु लाइन है, लेकिन छोटे पैमाने पर आपको अवश्य ही मिलेगी। तो बस जो मैंने बोला उसको करिए, आपको बेनिफिट होगा, छोटे का भी करें। और दो, दो तीन उपाय दूंगा, उसको आप कर लेना, चीज़ें अच्छी रहेंगी आपकी ज़िंदगी पर। तो ये पहला प्रश्न था। दूसरा पैसा, तो देखो जैसी आपकी भाग्य रेखा है ना, पैसा तो लिखवा के लाओ, पैसा तो कमाओगे ही कमाओगे। और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग 45 के बाद से है, और आपकी सूर्य रेखा भी अच्छी सी बन रही है। बुध रेखा फिलहाल डिस्टर्बेंस है, इससे थोड़ा बिजनेस आपका ठीक ठाक नहीं चल पा रहा होगा, थोड़ी थोड़ी सी बन रही है, बनेगी तो बेनिफिट कराएगी। तो इस केस में इंसान का व्यापार बहुत अच्छा नहीं चलता फिलहाल कंडीशन में, तो इतना चल रहा होगा चूंकि भाग्य रेखा अच्छी है तो आप कमा खा लेते होंगे, पैसे आ जाते होंगे। तो अभी जो मैंने आपको बताया, प्रयास करिए, ज़रूरी है आपके लिए, छोटे का प्रयास करिए, आपकी सफलता होनी है। तो पहला तो क्वेश्चन ये था, दूसरा भी था, तीसरा भी था, सारा का आंसर कर दिया। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो इनकी स्क्वायरिस हथेली है, तो मध्यम एज का सफलता को पाते हैं ऐसे व्यक्ति। इस केस में व्यक्ति मध्यम एज के बाद तकरीबन अपने 28 वर्ष के बाद से सफलता की तरफ अग्रसर होते हैं। मूलतः सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, तो 55% राज्यों की प्राप्ति, व्यक्ति की जिंदगी अच्छी बीतती है। सबसे खुशी की बात है, ज़्यादा राहु लाइन्स नहीं है, गद्देदार अवस्था है, तो राज्यों कारक हथेली है, स्ट्रांग थंब है, लेकिन सेकंड फैलेंस थोड़ा छोटा रहने की वजह से व्यक्ति किसी भी कार्य में जाए, कोई भी प्रकार का काम करे, उसको मेहनत करना पड़ता है। बाकी डिजायर्स के अच्छे योग हैं, तो व्यक्ति बहुत डिजायरेबल होते हैं, अपने कार्य को बड़े ईमानदारी से करते हैं। दूसरा ही देखो तो दो लाइन्स आपके हथेली पर मौजूद है, जो भी अपने लाइफ पर अपने दम पर है, इच्छा शक्ति तर्क शक्ति दोनों ही बहुत ही अच्छी है आपकी। दूसरा आप देखो समझदारी के लोग, ये भी काफ़ी अच्छी मुझे समझ में आ रही है, व्यक्ति बहुत समझदार होते हैं, कई लाइन हथेली पर मौजूद है। इस केस में व्यक्ति दिल से बहुत अच्छे होते हैं, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं। बाकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति बहुत हिम्मती, पैसे खर्च होंगे कमाई से ज़्यादा। फिंगर के बीच का में गैप का मतलब यही होता है, कैलकुलेटिव तरीके से जिंदगी को जिएंगे। बुद्ध फिंगर बड़ी है तो अपने कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल, अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे, समझा पाएंगे बहुत ही आराम से। फिंगर लंबी है, सीधी है, तो व्यक्ति बहुत क्रिएटिव होते हैं, क्रिएटिविटी हद से ज़्यादा। अभी इनके मैं दूसरे पिक की तरफ चलता हूँ, ये देखिए, तो इस केस में थोड़ी क्लियर है इनकी फोटो। तो बृहस्पति, तो बृहस्पति में यहाँ से पूरा प्रॉब्लम, डिस्टेंस भी कम है, तो व्यक्ति की प्रारंभिक समय में पारिवारिक समस्याएं बहुत सी परेशान करती है, नाना प्रकार की परेशानी आती है, जिंदगी बड़ी तबाह रहती है। लेकिन ये तकरीबन आपके 30 वर्षों के बाद अच्छी सक्रिय है। बाकी उपाय दे दूंगा। बृहस्पति के छल्ले से नजर आ रहे हैं तो व्यक्ति दानी प्रवृत्ति के होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं और सेवाभावी नेचर होता है, लोगों की मदद करने के लिए अग्रसर रहते हैं आप।
तो बृहस्पति यहाँ से मध्यम स्तरीय ठीक है, उपाय तो करना ही होगा इसका आपको, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। बाकी कुछ एक स्क्वायर से बन रहा है, फिलहाल तो पूरा क्लियर नहीं है, कुछ दो तीन लाइन्स है तो ये अच्छी लाइन्स होती हैं, फिलहाल अभी इसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं है तो चर्चा करूंगा नहीं। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत मेहनती, मेहनत का फल मिल जाएगा। सैटर्न रेखा जिंदगी का लास्ट तक मौजूद, तो भाग्य रेखा तो बहुत बढ़िया है, यहाँ से भी बहुत अच्छी नजर आ रही है हमें। एक शुक्र वाले डिस्टर्ब सी आपके हथेली पर थी, इस केस में व्यक्ति डिस्टर्ब रहते हैं, स्ट्रगल रहता है तीस वर्षों की आयु तक, जॉब में होने के बाद भी। उसके बाद का देखो तो मैं ये लाइन ऑफ एजुकेशन आपकी अच्छी है, इस केस में व्यक्ति दिमाग के बहुत तेज तर्राक होते हैं। सूर्य रेखा एक सी बन रही है, एक और सी आगे बन के चल रही है, यहाँ से भी एक दो बनी हुई है। कोई डिस्ट्रैक्शन है तो व्यक्ति कंसंट्रेट करने में प्रॉब्लम्स आती है जीवन पर, लेकिन अगर आप प्रयास करेंगे, थोड़ा कोशिश करेंगे तो कंसंट्रेट बहुत ही आराम से कर पाएंगे। इतनी भी कोई मेजर समस्या आपके हथेली पर नहीं थी। तो सूर्य पे अच्छे इंडिकेशंस आपके हथेली पर मौजूद, बाकी कुछ एक दो लाइंस भी है। तो व्यक्ति एक्स्ट्रा टैलेंटेड होते हैं, अपने कार्य को बड़े ईमानदारी से करते हैं। एक सूर्य रेखा एक जॉब प्रोफेशन की तरफ इशारा तो करा ही देती है। अगर व्यक्ति प्रयास करे तो इनको नौकरी होगा। इसलिए मैंने कहा ना कि राहु लाइन है भी तो कोई दिक्कत नहीं है, आपकी नौकरी होनी तय है छोटे जगह, तो आपको प्रयास करना जरूरी है। बिना प्रयास किए नौकरी क्या एक रुपये नहीं कमा पाओगे, तो नौकरी तो बहुत दूर की बात है, प्रयास करो। ये मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, थोड़ा आलसी नेचर आपका होगा, आप हो सकता है कि प्रयास करना छोड़ दें। एक दो बार सफलता पाएंगे, डाइवर्ट हो जाएंगे, डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, छोड़ देंगे, तो वो करने से क्या बेनिफिट होगा। सन मरकरी बहुत अच्छी, बुद्धि तो बहुत अच्छा है, बिजनेस करके भी पैसे कमा सकते हैं। इतने दिमाग आप में ज़रूर होते हैं कि आप पैसे कहाँ से कमाओ ये आपको बखूबी पता है, और ये बहुत ही आराम से आप कमा लेते हैं, बहुत ही आराम से। सन मरकरी अच्छा तो बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले, कुछ एक आध लाइन्स आपकी ना सूर्य की तरफ से आ रही है, तो व्यक्ति को नेम फेम की बहुत ललक होती है, ये नेम फेम के लिए कार्य भी करते हैं और मिलता भी है। सन मरकरी इनका अच्छा, इनका हथेली पर। मंगल, दोनों ही मंगल अच्छा, तो एनर्जी, किसी भी कार्य को करने के लिए एनर्जी का होना आपके लिए बहुत जरूरी है। आपकी मंगल आपके एनर्जेटिक नेचर को दर्शा रही है कि आप बहुत एनर्जेटिक हैं, अपने काम को बड़े ईमानदारी से करते हैं। मंगल अच्छा हो और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग हथेली पर मौजूद हो तो व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ मिलता है। अगर नहीं भी हो तो भी व्यक्ति एक आध प्रॉपर्टी जरूर से बना लेते हैं। और मंगल आपकी बहुत जबरदस्त है, व्यक्ति पराक्रमी, योद्धा के समान ताकत, और सैनिक विभाग में, प्रशासनिक विभाग में, पुलिस लाइन में, आर्मी में आपको सफलता मिलने के बहुत ही अच्छे चांसेस आपके लिए मुझे बता रही। तो जबरदस्त मंगल, चंद्रमा भी बहुत अच्छा, इंसान बहुत अच्छे होते हैं, पैसे की फ्लो जिंदगी पर बनी रहती है, धन के रिगार्डिंग विशेषकर दिक्कतें नहीं आती, पर्सनैलिटी वाइज आप अच्छे होते हैं, और चंद्र अच्छा हो और आपकी भाग्य रेखा सपोर्ट कर गई तो व्यक्ति की जिंदगी पर पैसे की कमी देखने को नहीं मिलती है। आएगा समय आपका, आपका टाइम भी आएगा, जरूर आएगा।
फिर देखिए इनके तले पर केतु पर्वत पर फिश, तो यह आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, तो कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा फायदा इस चीज़ की तरफ ये परिचय करा रहा है। और चूंकि ये भाग्य रेखा के साथ बनी है तो भाग्य रेखा को बल को इंक्रीज करने में बहुत सहायक। जबरदस्त फिश। शुक्र पर्वत बहुत बढ़िया, जिंदगी अच्छी बीतनी है, शादी के बाद की लाइफ भी अच्छी रहेगी। कुछ स्ट्रेस के लाइन थे तो बचपन से लेकर पारिवारिक समस्याएं आपने बहुत सी देखी हैं, बट मनी की लाइंस थे तो व्यक्ति को धन की दिक्कत नहीं होती, पैसे कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर ही लेते हैं, कितनी बड़ी भी प्रॉब्लम आ जाए जिंदगी अच्छी ही बीतती है। चूंकि प्रारंभिक समय में आपके स्ट्रगल हो रहा है, इसका वजह भी है कि आप भगवान आपको दिखाना चाह रहे हैं कि आप और प्रयास करें, आप ये बिजनेस के लिए नहीं बने हैं, आप नौकरी के लिए बने हैं, तो आप प्रयास करिए, आपको सफलता मिलेगी। बस यही एक रीज़न हो सकता है। बाकी आपके शुक्र बहुत अच्छी है, अपना खुद का प्रॉपर्टी वगैरह बनाओगे नो डाउट, और कुछ आपके स्क्वायर वगैरह से बने हुए तो अवश्य से थे आपके शुक्र पर। इस केस में लग्जरी लाइफ का सुख मिलता है, प्रॉपर्टी मिलता है, उसके भी लाइन्स थे। अब क्या होता है ना, स्क्वायर का कोई रिक्वायरमेंट नहीं था, लेकिन आपके मन में कुछ दबाव ना आए इसलिए मैं दिखाता हूँ। बाकी शुक्र बढ़िया है तो लग्जरी लाइफ तो मिलेगा ही, स्क्वायर है तो और भी अच्छी बात है, मनी के लाइंस भी हैं, इस केस में व्यक्ति को धन की विशेषकर दिक्कतें नहीं होती, ये सब भी देख लो आप, अच्छी बात है। तो शुक्र काफ़ी बली आपके तले पर मौजूद, लग्जरी के लाइंस भी मौजूद। मंगल पर कुछ टेंशन के लाइन तो व्यक्ति ज़्यादा सोचता नहीं है, अपने काम पर ध्यान देता है, क्योंकि मंगल साफ सुथरा है, एनर्जेटिक है। प्रशासन विभाग तो आपके लिए बहुत बढ़िया, अगर आप उसमें कार्य करो तो आपको बेनिफिट मिलेगा। कुछ एक आधा मंगल रेखा है, बाकी जीवन रेखा तो इतनी क्लियर है ना कि आयु एकदम दीर्घायु, 75 ईयर प्लस दीर्घायु, एकदम दीर्घायु। अब आयु तो सोचना भी नहीं चाहिए, लेकिन आपके हथेली पर कंडीशंस बहुत अच्छे मौजूद हैं। फिर देखिए बचपन से बहुत दबाव, बहुत टेंशन, बहुत इरिटेशन, बहुत ज़्यादा अभी भी आप झेल ही रहे हैं। कमाई तो आपकी 20 वर्ष के बाद शुरू हो गई होगी, लेकिन आपकी दिक्कतें आपके ज़िंदगी पर देखो तो एक 19 वर्ष में भी थी, 25 में भी थी, और आगे आपके 27 वर्ष में भी मुझे दिख रही है कल की सी, फिर 28 में एक तरक्की है। अब मैं छोटा जॉब इसलिए आपको कह रहा हूँ कि वो हो सकता है बहुत ही आराम से, भाग्य रेखा सक्रिय है ना, ज़्यादा स्ट्रांग राहु लाइन नहीं है। 27 के बाद से अच्छे खासे कंडीशंस आपके तले पर प्रोग्रेस लाइन बनी हुई। एक दिक्कतें आपकी ज़िंदगी पर हैं बयालीसवें वर्ष की आयु में, तो टेंशन नहीं लेना, उसके बाद से कोई टेंशन नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी प्रगति आपकी ज़िंदगी का लास्ट तक है, तो व्यक्ति को तरक्की मिलेगी। माइंड रेखा स्पष्ट, दिमाग के बहुत तेज, और सबसे खूबसूरत पार्ट तो आपका भाग्य रेखा है। क्या मस्त मज़ेदार ज़बरदस्त भाग्य रेखा। 28 के बाद तो और बेहतरीन सी हो गई है ये, और पतली होकर आगे चल रही है, मस्त। और मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग भी क्या बेहतरीन मौजूद आपके हथेली पर। स्ट्रांग सूर्य रेखा, एक मनी ट्रायंगल सी भी बन रही है, फिलहाल इसमें स्ट्रेंथ नहीं है, आइए तो बेनिफिट कराएगी। बुद्ध रेखा थोड़ी टूटी टूटी से नजर आ रही है, इस केस में व्यक्ति को व्यापार से बहुत ज़्यादा धन लाभ नहीं हो पाता। ये देखो थोड़ी सी हल्की फुल्की हेल्थ की प्रॉब्लम्स भी चलती है, तो हेल्थ का केयर करने की आपको काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, नहीं तो प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इस केस में थोड़े नुकसान लगते हैं इंसान को।
बुध रेखा बनी हुई है पर इसमें स्ट्रेंथ आएगी तब ना मजा आएगा इसका। बाकी एक सूर्य रेखा सिर्फ बन रही है, इसमें भी स्ट्रेंथ आना बाकी है। एक सूर्य रेखा है, कुछ डिस्ट्रैक्शन है आपके हथेली पर, तो व्यक्ति थोड़ा ज़्यादा सोच सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। और कुछ आपके ट्रायंगल से हैं मौजूद आपके हथेली पर जो कि आपके माइंड रेखा लाइन के बल को इंक्रीज कर रही हैं, ये इसके पावर को बढ़ा रही हैं। छत्तीस के बाद से भाग्य रेखा अच्छी, मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी अच्छे और जिंदगी के लास्ट तक भाग्य रेखा। और देखो तो हार्ट लाइन, हार्ट लाइन में थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे दिख रही है, ये मैं दिखा देता हूँ। बाकी माइंड रेखा अच्छी है, विशेष दिक्कतें नहीं होंगी। इमोशनल टच दिख रहा है मुझे हार्ट लाइन में, ऐसे व्यक्ति स्वभाव से बहुत इमोशनल होते हैं। ये देखो प्रारंभिक समय में बहुत सा दबाव आपने झेला, यवा आकृति थी आपकी आयु के चौदह वर्ष से लेकर अठारह वर्ष के बीच में, उसके बाद से भी इमोशनल धक्के आपके लगे से थे। चौदह से अठारह बीच के बीच में बहुत प्रॉब्लम्स आई होंगी, उसके बाद भी इमोशनल रहा है दिक्कत, उसके बाद से आपकी हार्ट लाइन अच्छी है और आपकी सैटर्न तक गई है। तो व्यक्ति को पैसे कमाने हैं, बहुत कमाने हैं, अब तो इनको आदत हो गया होगा, अभी ज़्यादा सोचते भी नहीं होंगे। बैलेंसिंग डिस्टेंस देखो तो बहुत अच्छे इंसान दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त होते हैं, अपने कार्य को करके सफलता को पा ही लेते हैं। एक सूर्य रेखा है तो एक जॉब की तरक्की, एक सोर्स ऑफ इनकम आपकी ज़िंदगी पर बना रहता है, लेकिन आपको सार्थक प्रयास करना पड़ेगा तभी आपकी कामयाबी होगी। ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।